Hello, hi guys, welcome to Vinayak Believers classes. Okay so students, I hope जो हमारी यूनिट चल रही है आप लोगों को पसंद आ रही होगी और आप लोगों के लिए हेल्पफुल भी होगी। और मानव पारिस्थितिकी परिवार विज्ञान में से हम यूनिट फर्स्ट कर रहे हैं, जो कि सब बच्चों के लिए, Homescience के सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और सब स्टूडेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। चलिए आज हम जो पढ़ेंगे उसको आगे लेकर चलते हैं। उसी टॉपिक को करते हुए लिंग और जेंडर की बात करेंगे। तो लिंग और जेंडर में नॉर्मली लोग इस चीज़ को एक चीज़ लेकर चलते हैं, बट इन दोनों में क्या डिफरेंस है आज हम बात करेंगे इस पर, ठीक है। चलिए, लिंग तथा स्त्री पुरुष जेंडर जैविक से लेकर सामाजिक सांस्कृतिक दृष्टिकोण की भिन्नताओं को इंगित करते हैं, ठीक है। लिंग को बोलते हैं आप सेक्स बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये और जेंडर, ये दोनों चीज़ें जो होती हैं वो जैविक से लेकर सामाजिक सांस्कृतिक दृष्टिकोण की भिन्नताओं को इंगित करते हैं। बेसिकली क्या होता है कि सामाजिक और सांस्कृतिक जो भी आउटलुक है किसी का, उसमें चेंज, जो भी डिफरेंसेस हैं उसको पॉइंट करते हैं। जेंडर अक्सर जेंडर जो शब्द है अक्सर अदल बदल कर उपयोग में ले लिया जाता है, परंतु निश्चित रूप से इनके जो मीनिंग होता है वो अलग-अलग होता है, जिसकी हम बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे इसमें लिंग की, सेक्स की बात करेंगे। तो सेक्स अनुवांशिकी, जनन अंगों इत्यादि के आधार पर जैविक वर्ग से संबंधित है। अनुवांशिकी क्या होता है? जो आपके जेनेटिक होता है, ठीक है, और जनन अंगों से संबंधित है, आधार पर जैविक वर्ग से संबंधित है, इसीलिए उसको क्या बोलते हैं? सेक्स और लिंग बोलते हैं। और बेसिकली जेंडर क्या होता है? <clears throat> जेंडर होता है सामाजिक पहचान पर आधारित। अब सामाजिक पहचान पर आधारित जेंडर कैसे होता है? नर शब्द लड़कों को और पुरुषों को बताता है, है ना। नर की अगर बात करें तो सभी समझ जाएंगे कि यहाँ किसकी बात हो रही है, बॉयज़ की बात हो रही है, ठीक है, मेंस की बात हो रही है, ठीक है। अ, अगर मादा की बात करें तो मादा शब्द किसके लिए यूज़ किया जाता है? वो किया जाता है आपके गर्ल्स के लिए और वेमेन के लिए, ठीक है, वेमेन के लिए और गर्ल के लिए वर्ड यूज़ किया जाता है। तो ये क्या कर, बताता है? जेंडर बेसिकली क्या बताता है? सामाजिक पहचान पर बेस्ड है, ठीक है। और जो सेक्स है वो क्या बताता है? वो बताता है आनुवांशिकी मीन्स जेनेटिक और जनन अंग, जनन अंगों की बात आती है यहाँ पर, ठीक है। तो ये एक सामाजिक पहचान है जिसे जेंडर बोलते हैं, ठीक है। लिंग का बाहरी प्रमाण, लिंग का बाहरी प्रमाण प्राथमिक यौन अंगों या जननांगों से होता है, ठीक है। आप लिंग का जो बाहरी प्रमाण है वो प्राथमिक यौन अंगों से और जनन अंगों से होता है। ऐसा डबल एक्स और एक्स वाई अथवा अन्य दूसरे गुण सूत्रों के संयोजन से होता है। आप सबको पता है कि डबल एक्स होता है तो वहां पर, ठीक है, अगर डबल एक्स गुण सूत्र होते हैं, ठीक है, तो गर्ल्स और एक्स वाई गुणसूत्र अगर होते हैं तो उसमें क्या होता है, सॉरी नर, ठीक है, यानी कि बॉय की बात होती है, ठीक है। तो ये गुणसूत्रों के संयोजन के कारण जो है वो जेंडर जो है वो निर्धारित होता है, ठीक है। डबल एक्स और एक्स वाई गुणसूत्र जो अन्य एक दूसरे गुणसूत्रों का जब संयोजन होता है वही जो होता है आपके जेंडर का कारण होता है। इन गुणसूत्रों के संयोजन से एक्स एक्स होगा तो वो क्या, कौन सा जेंडर बनाएगा, वो बनाएगा आपके मादा, ठीक है, और अगर एक्स वाई होगा तो वो बनाएगा नर। तो ये जेंडर बेस्ड है, ठीक है। आई होप स्टूडेंट्स आप लोगों को सेक्स और जेंडर में डिफरेंस जो है वो समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट चलते हैं गृहिणी। गृहिणी क्या होती है, चलिए देखते हैं। महिलाएं परिवार के भरण पोषण के लिए अपने जीवन के सभी स्तरों, माँ, बहन, बेटी, पत्नी और दादी के रूप में घरेलू कामकाज करती हैं, परिवार के अन्य कार्य भी करती हैं और महिलाओं द्वारा किए गए घरेलू कार्य जो होते हैं उसके बेसिस पर उनको गृहिणी बोला जाता है। कोई भी स्त्री घर के सारे काम करती है, अलग अलग रोल प्ले करती है, ठीक है, घर के परिवार का पालन पोषण करती है, परिवार के सभी सदस्यों का पालन पोषण करती है, घरेलू कार्य करती है, तो उसको बेसिकली गृहिणी बोला जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं आपका इसमें कि परिवार की अर्थव्यवस्था में महिलाओं का क्या योगदान है। तो परिवार की अर्थव्यवस्था में महिलाओं का क्या योगदान है, तो वो है आपके, देखिए महिलाएं तब तक सशक्त नहीं बन सकती जब तक कि उनके द्वारा घर में किए गए कार्य, कार्य को मूल्य आंका नहीं जाता। मीन्स कि घर के जो भी कार्य कर रही है वो स्त्री, उसको वैल्यू नहीं किया जाता। अगर वही काम आप मेड से करवा रहे हैं, आप हेल्पर से करवा रहे हैं, तो आप क्या देखेंगे कि आपको उसके लिए आप पे करना पड़ेगा, विदाउट पे आप उनसे काम नहीं करवा सकते। लेकिन आपके घर की स्त्री जो है, आपके घर की महिला जो है, वो आपके घर को संभाल रही है, सबका भरण पोषण कर रही है, है ना, और विदाउट आपसे कुछ भी लिए, मतलब आप उसको पे नहीं कर रहे हैं, लेकिन आपसे आप, आपके घर को संभाल रही है, तो आपको उसके जो किए गए कार्य हैं उनको, उनको वैल्यू करना चाहिए, ठीक है। तो उसको वैल्यू करना चाहिए और तब तक वो स्त्री सशक्त नहीं बन सकती जब तक उसके किए गए कार्य को वैल्यू ना किया जाए और सवेतन कार्य के बराबर नहीं माना जाए। मीन्स कि उसका जो कार्य है उसको भी वेतन की तरह माना जाए कि वो अगर घर का काम कर रही है तो वो आपके पैसा बचा रही है। आप ये देखिए कि वो आपका आ, सेविंग कर रही है, एक तरह से आप मनी सेव हो रहा है, आ, आपको बाहर नहीं देना पड़ रहा, तो उसके किए गए काम को वैल्यू करना, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं आगे। इसे आर्थिक गतिविधि के रूप में नहीं गिना जाता, ठीक है, इसे आर्थिक गतिविधि के रूप में गिनना चाहिए क्योंकि आपकी घर की स्त्री आपके पूरे घर को संभाल रही है। धन बचाना धन कमाना है, बिल्कुल सही बात है। अगर स्त्री घर का काम कर रही है, वो धन बचा रही है, तो इसका मतलब क्या है कि वो धन कमा रही है, आपको बाहर नहीं देना पड़ रहा, लेकिन आप क्या अपना घर समझकर घर की एक महिला सारे कामकाज कर रही है जिससे आपके घर का पैसा बच रहा है, आपको पे नहीं करना पड़ रहा, तो वो एक तरीके से धन बचाना है, धन कमाना है, ठीक है।
देखिए आगे चलते हैं, महिलाएं परिवार का भरण पोषण करती है, बिल्कुल करती हैं, जिसके लिए उन्हें जीवन भर ऊर्जा की आवश्यकता होती है। योगदान परिवार के अन्य सदस्यों के अधिक दक्षता से उनकी भूमिका निभाने और कर्तव्य पूरा करने में सहायक होता है। देखिए कोई भी स्त्री काम करती है उसको ऊर्जा की आवश्यकता होती है, वो ऊर्जा आप वो खाने पीने से तो मिलती ही है, लेकिन अगर आप स्त्री के किए गए कार्य की वैल्यू करते हैं तो उसको एक अलग मोटिवेशन मिलता है, वो भी एक एनर्जी का ही काम करता है। और उनका जो योगदान है परिवार के प्रत्येक सदस्य के लिए अधिक दक्षता से उनकी भूमिका निभाने, कर्तव्य पूरा करने में सहायक होता है। अगर आप किसी के किए गए कार्य को वैल्यू करते हैं उनको, तो घर की महिला को क्या मिलता है, मोटिवेशन मिलता है, जिससे वो परिवार के सदस्यों के जो ध्यान रखना है, उनका पालन पोषण करना है, उसको स्किलफुली मतलब और ज़्यादा अधिक दक्षता के साथ कर सकती है, अपना रोल जो है वो और अच्छे से निभा सकती है, अपनी ड्यूटी जो है वो बहुत ही अच्छे से पूरी कर सकती है, जो कि उसके लिए हेल्पफुल होता है। ठीक है, महिलाओं के द्वारा घरेलू कार्य को आर्थिक योगदान और उत्पादन गतिविधि की तरह महत्व देने की आवश्यकता है। यदि कोई व्यक्ति स्त्री है, घर का कामकाज कर रही है, तो उसको ये ना समझे कि घर का ही तो काम करती है, ऐसा ना समझकर अगर आप ये समझे कि वो घर का काम करके आपका मनी बचा रही है, अगर आप उसकी जगह कोई हेल्पर रखते हैं, आप मेड रखते हैं, तो क्या करना पड़ेगा, आपको उसके लिए पे करना पड़ेगा। लेकिन आप अपने घर की महिला को पे नहीं कर रहे हैं, तो जिसमें वो आपके घर में बहुत बड़ा आर्थिक योगदान दे रही है, है ना। तो आपका जो पैसा है उसको ग्रोथ हो रहा है, तो उस चीज़, उस गतिविधि को महत्व देने की आवश्यकता है। ठीक है, महिलाओं ने अर्थव्यवस्था के प्रत्येक क्षेत्र में भाग लेना भी शुरू कर दिया है। आजकल क्या किया है महिलाओं ने, अर्थव्यवस्था के मीन्स इकोनॉमिक क्षेत्र में हर जगह पर उन्होंने भाग लेना स्टार्ट कर दिया है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं भारत में महिलाओं को समानता की गारंटी। ठीक है, महिलाओं को समानता की गारंटी मीन्स इक्वल समझना। संवैधानिक अधिकार अधिनियम और सरकारी भारत का संविधान सभी क्षेत्रों में स्त्रियों को समानता की गारंटी देता है। देखिए संवैधानिक अधिकार अधिनियम जो है उसमें गवर्नमेंट जो है भारत का संविधान भी, ठीक है सर, भारत का संविधान भी स्त्रियों को समानता की गारंटी देता है, मीन्स इक्वल समझता है, किसके, मैन के इक्वल समझता है। ठीक है, चलिए सरकार के किसी भी दफ्तर में, यानी कि आप गवर्नमेंट किसी भी ऑफिस में चले जाएं, वहाँ पर जो रोजगार है, ठीक है, एम्प्लॉयमेंट है, उसमें नियुक्ति संबंधी मीन्स उसमें जो भी नियुक्ति संबंधी जो भी मामले होते हैं उसमें सभी व्यक्ति जो होते हैं उनको एक बराबर गारंटी दी जाती है उनमें बराबरी पर उनको शामिल किया जाता है। ये नहीं देखा जाता कि उसके अंदर उसकी जाति क्या है, ठीक है, उसकी जाति नहीं देखी जाती, उसका रंग नहीं देखा जाता, किस प्रजाति से है, जेंडर, जेंडर वही सेम चीज़ आपके स्त्री पुरुष की बात हो रही है, आधार पर किसी रोजगार अथवा दफ्तर में भेदभाव को रोकता है। मीन्स कि इन बेसिस पर आपको रोजगार की गारंटी नहीं मिलती, सबको इक्वल समझा जाता है। जहां पर जेंडर की बात देखें तो स्त्रियों को भी समान अधिकार की गारंटी देता है, ठीक है। महिलाओं मजदूरों को काम करने में मानवोचित परिस्थितियां दी जाएं। तो महिला जो मजदूर होती है किसी भी ऑफिस में, किसी भी जगह पर, चाहे गवर्नमेंट ऑफिस है चाहे वो प्राइवेट है, जहां पर भी है, लेकिन ज़्यादातर गवर्नमेंट में फैसिलिटीज़ जो है वो इस तरह की दी जाती है कि अगर महिला मजदूर है, काम करती है, तो उसको इस तरह की परिस्थितियाँ दी जाएँ कि किसी भी प्रकार के शोषण से उन्हें बचाया जाए, ठीक है, और उनकी शैक्षिक तथा तथा आर्थिक प्राप्तियां जो हैं उसके लिए सहायक हो और प्रोत्साहन उनको दिया जाए, ठीक है, आर्थिक रूप से और शैक्षिक रूप से उनकी सहायता की जाए और उनको प्रोत्साहन दिया जाए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट इसके अंदर हम बात करते हैं महिलाओं के संवैधानिक अधिकारों की सुरक्षा के लिए बनाए गए जो अधिनियम है। मीन समानता की गारंटी तो देता ही है, उसके अलावा संविधान अधिकारों की जो उनकी सुरक्षा है उसके लिए जो अधिनियम बनाए गए हैं वो कौन-कौन से हैं, तो उसमें हम चलते हैं। देखिए फैक्ट्री अधिनियम बनाया गया था 1948 में, बागान श्रम अधिनियम बनाया गया था 1951 में, खादान अधिनियम बनाया गया था 1952 में, ठीक है, ये सभी जो है, और कर्मचारी राज्य बीमा अधिनियम और मातृत्व लाभ अधिनियम वो बनाया गया था आपके 1961 में, ठीक है। तो ये सब अधिनियम बनाए गए थे और ये किसके लिए बनाए गए थे आपके, ये है महिलाओं के संवैधानिक अधिकारों की सुरक्षा के लिए सभी अधिनियम जो है वो बनाए गए थे। किस किस ईयर में बनाए गए थे ये आपको याद रखने हैं, कौन कौन से अधिनियम है आपको ये भी याद रखना है, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आप सबके लिए। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं, ये जो सभी अधिनियम है महिलाओं को विभिन्न औद्योगिक क्षेत्र में सुरक्षा भी उपलब्ध करवाता है। जितने भी आपके औद्योगिक क्षेत्र हैं ये सभी के सभी अधिनियम जो हैं वहाँ वहाँ पर उनकी सुरक्षा, उन महिलाओं को अलग तरीके की सुरक्षा भी उपलब्ध करवाई जाती है, ठीक है। नोट में एक बात पढ़ते हैं, भारतीय संविधान का अनुच्छेद सोलह एक, ध्यान रखिएगा सिक्सटीन वन, राज्य के अधीन किसी भी दफ्तर में रोजगार और नियुक्ति संबंधी मामलों में महिलाओं को समानता की गारंटी देता है। अगर आपसे क्वेश्चन में पूछ लिया जाए कि महिलाओं को समानता की गारंटी कौन से संविधान के संविधान के कौन से अनुच्छेद में है, तो आपको बताना है सोलह एक अनुच्छेद में। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि भारतीय संविधान का अनुच्छेद सोलह एक राज्य के अधीन किसकी गारंटी देता है, समानता की गारंटी देता है, किसको देता है, महिलाओं को देता है, तो ये सब चीज़ आपको ध्यान रखनी है, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट इसके में हम चलते हैं महिलाओं के हित में सरकार के क्या प्रयास हैं। तो चलिए बात करते हैं सरकार के क्या प्रयास हैं। श्री महिला गृह उद्योग लिज्जत पापड़ महिलाओं के लिए और महिलाओं द्वारा संचालित एक संगठन है। यह एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है जो महिलाओं के लिए चलाया गया है, लेकिन इसको संचालित करने वाली भी महिलाएं हैं। ये सब चीज़ आपको ध्यान रखनी है। इसके पीछे ऑब्जेक्टिव क्या है? ऑब्जेक्टिव है महिलाओं को अच्छी और सम्मानजनक कमाई वाली जीविका के लिए रोजगार उपलब्ध करवाना। मीन्स कि महिलाएं जो हैं, जो भी काम कर रही हैं उसकी उनके आर्थिक रूप से वो संपन्न हो, ठीक है, उनका भरण पोषण चले, उनका घर का पालन पोषण चले, उसके लिए उनको रोजगार उपलब्ध करवाना इस ऑर्गेनाइजेशन का उद्देश्य है, ठीक है। कितने सदस्यों से ये शुरुआत की गई थी? इस की शुरुआत की गई थी आपके सात सदस्यों से। 1966 में मुंबई पब्लिक ट्रस्ट अधिनियम तथा समितियां पंजीकरण अधिनियम के अंतर्गत पंजीकृत हुआ। ये रजिस्टर्ड कब हुआ? ठीक है, ये वाला ऑर्गेनाइजेशन रजिस्टर्ड तब हुआ उन्नीस सौ सिक्स, नाइनटीन सिक्सटी सिक्स में ये रजिस्टर्ड हुआ और मुंबई पब्लिक ट्रस्ट अधिनियम और उनकी समितियां पंजीकरण अधिनियम के अंतर्गत इसको रजिस्ट्रेशन मिला। ये चीज़ ध्यान रखनी है आपको, ठीक है। इस दौरान इस संस्था को खादी और ग्रामीण उद्योग के सी आई सी द्वारा ग्रामीण उद्योग के रूप में मान्यता दी गई। इसको मान्यता किस रूप में दी गई? ग्रामीण उद्योग के रूप में दी गई थी मान्यता, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, खादी और ग्रामीण उद्योग के के सी आई सी द्वारा, ठीक है, ये ध्यान रखना है आपको। लिज्जत पापड़ को सर्वश्रेष्ठ ग्रामीण उद्योग का पुरस्कार भी मिल चुका है, ठीक है। सर्वश्रेष्ठ ग्रामीण उद्योग का पुरस्कार किसे मिला है? लिज्जत पापड़ ऑर्गेनाइजेशन को, ठीक है। उत्पादन में, इसके उत्पादन में और क्या-क्या उत्पादित किया जाता है? खाखरा किया जाता है, मसाला, बड़ी, डिटर्जेंट पाउडर, चपातियाँ, यहाँ चपातियाँ आएगा, केक और अन्य बेकरी प्रोडक्ट जो है इसके अंदर शामिल है, ठीक है। आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है। आ, आगे चलते हैं इसमें। यह संस्था, यह ऑर्गेनाइजेशन जो है वो पूरे इंडिया के अंदर लगभग फोर्टी थाउजेंड, ठीक है, सदस्यों को स्वरोजगार उपलब्ध करवाती है। क्या करवाती है? फोर्टी थाउजेंड सदस्यों को स्वरोजगार, उन, ठीक है, रोजगार उपलब्ध करवाती है। और इनकी बिक्री कितनी होती है? वार्षिक जो है कारोबार इनका चलता है सोलह सौ करोड़ का। आपको ये ध्यान रखना है, ठीक है। आई होप स्टूडेंट्स आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा टॉपिक, ठीक है, और आप लोगों को बहुत बेनिफिट होने वाला है। जितना ज़्यादा आप ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को देखेंगे आपको सब कुछ बहुत अच्छे से याद हो जाएगा और आपके कॉन्सेप्ट्स जो है वो क्लियर हो जाएंगे। पढ़ते रहिए, अ, मेरे साथ बने रहिए, सपोर्ट करते रहिए, लाइक शेयर सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है, किसी क्वेश्चंस को लेकर है, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। I will definitely, uh, reply you और आपकी क्वेरी दूर करने की कोशिश करूँगी। So thank you so much and support करते रहिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए।